हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाएंगे वेजिटेबल पैनकेक। इसको हम गेहूं के आटे से बनाएंगे। यह एक हेल्दी ब्रेकफास्ट है और झटपट बनके तैयार हो जाता है। आप इसको नाश्ते में बनाकर खिलाइए या बच्चों को उनके टिफिन बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप इसे फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें। तो अब चलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं वेजिटेबल पैनकेक बनाना। इसको बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है एक कप गेहूं का आटा। ये वही आटा है जो रोज हम रोटी के लिए यूज करते हैं। अब इसमें मैं मिलाऊंगी नमक हाफ टी स्पून, हल्दी हम डालेंगे वन फोर टी स्पून, लाल मिर्ची हम डालेंगे हाफ टी स्पून, साथ में मिलाएंगे वन फोर टी स्पून अजवाइन, चाट मसाला हम डालेंगे हाफ टी स्पून। इन सभी मसालों को आटे के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। ये सभी अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम वेजिटेबल पैनकेक बना रहे हैं तो इसमें डालेंगे कुछ वेजिटेबल्स। हाफ कप मैंने ली है पत्ता गोभी बारीक कटी हुई, शिमला मिर्ची एक बारीक कटी हुई, हाफ कप हमने लिए है स्वीट कॉर्न, साथ में डालेंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज और साथ में ही हम डालेंगे एक बारीक कटी हुई हरी मिर्ची। इन सभी को आटे के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। सभी वेजिटेबल आटे के साथ अच्छे से मिक्स हो गई है। अब हम इसमें मिलाएंगे थोड़ा-थोड़ा करके पानी। पानी हमें एक साथ नहीं मिलाना है, बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा करके ही हमें मिलाना है। इसको हम इस तरह से लगातार चलाते हुए मिक्स करेंगे। आटे में कोई लम्स नहीं रहने चाहिए। ये देखिए, ये अच्छे से मिक्स हो गया है। एक स्मूथ बैटर इसका तैयार हो गया है। इसको बनाने में लगभग तीन चौथाई कप जितना पानी लगा है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ और पैनकेक्स बना लेते हैं। पैनकेक्स को हम तवे पे बनाएंगे। तवे को मैंने गैस पे रख दिया है और ये गर्म हो गया है। अब इसको सबसे पहले हम ऑयल से ग्रीस करेंगे। इसको हमें अच्छे से ग्रीस करना है। उसके बाद हम थोड़ा सा पोर्शन लेंगे अपने मिक्स का और इस तरह से फैलाएंगे। ज्यादा मोटा-मोटा हमें नहीं फैलाना है, इसको थोड़ा सा पतला ही फैलाना है।
एक बार में तवे पे जितने आएँगे उतने ही हम डालेंगे। अब इसको एक साइड से सिकने देंगे, उसके बाद इसको हम टर्न करेंगे। ये देखिए साइड से थोड़ा थोड़ा पकने लग गया है, इसका मतलब ये नीचे से सिक गया है। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, ऑयल बहुत ज्यादा नहीं डालना है, और इसको हम टर्न कर लेंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छा सिक गया है। ये देखिए दोनों ही सिक गए हैं। अब इसको दूसरी साइड से भी इसी तरह से हम सिकने देंगे। गैस की फ्लेम को हमें लो ही रखना है, इसे हम तेज गैस पे नहीं बनाएँगे, नहीं तो आटा कच्चा रह जाएगा। लगभग एक मिनट हो गया है, इसको हम दूसरी साइड से भी चेक कर लेते हैं। ये देखिए ये सिक गया है। अब इसको इस तरह से दबाते हुए दूसरी साइड से भी हम थोड़ा सा गोल्डन कर लेते हैं। इसको हम पलट कर चेक कर लेते हैं। ये देखिए बहुत ही अच्छा गोल्डन हो गया है। ये दोनों ही साइड से बहुत अच्छे गोल्डन हो गए हैं और अच्छे से ये सिक गए हैं। अब हम इनको प्लेट में निकाल लेते हैं। बाकी बचे हुए pancake को भी हम इसी तरह बनाकर तैयार करेंगे। ये सभी पैनकेक्स को सेक कर मैंने प्लेट में निकाल लिया है। जरूरी नहीं आप इसमें यही वेजिटेबल डालें, आप सीजन के अकॉर्डिंग कोई भी वेजिटेबल यूज कर सकते हैं। आप इसको सॉस, चटनी, दही या बच्चों की फेवरेट मेयोनीज के साथ भी सर्व कर सकते हैं। इसी के साथ ये वेजिटेबल पैनकेक सर्व करने के लिए तैयार हो गए हैं। होपफुली आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो आप इसे जरूर ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में अपने व्यू जरूर शेयर करें। तो चलिए अब मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी ही एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.